दोस्तों, हाल ही में ही एचएएल ने जनरल इलेक्ट्रिक के साथ एक एग्रीमेंट को फाइनलाइज कर लिया है, जहां पर इस समय बताया ये जा रहा है कि एचएएल जनरल इलेक्ट्रिक के F414 engine का प्रोडक्शन बेंगलुरु वाली फैसिलिटी के अंदर ही करेगा। इस समय उम्मीद इस बात की की जा रही है कि अगले महीने के अंत से पहले पहले ही भारत और अमेरिका के बीच F414 engine की डील को साइन कर लिया जाएगा। इस डील के साइन होने के दो सालों बाद यानी कि 2027 में ही भारत के अंदर F414 engine के प्रोडक्शन को शुरू कर दिया जाएगा। 2027 का समय बिल्कुल परफेक्ट हमारे लिए रहने वाला है, क्योंकि उस समय तक हमारे तेजस मार्क टू फाइटर जेट को भी प्रोडक्शन के लिए भेज दिया जाएगा और फिर हम काफ़ी आसानी से अपने तेजस मार्क टू के अंदर भारत के अंदर बने हुए ही F414 engine का इस्तेमाल हमारे तेजस मार्क टू के अंदर कर सकेंगे। इस वक्त बताया ये जा रहा है कि एचएएल भारत के अंदर हर साल 30 इंजनों का प्रोडक्शन कर सकेगा। शुरू में भारत की तरफ से जो अमेरिका के साथ डील साइन की जाएगी, इसमें हम अमेरिका के साथ निन्यानवे F414 engine की डील को साइन करेंगे और इस ऑर्डर के पूरा हो जाने के बाद भारत की तरफ से एक बार फिर से निन्यानवे ही F414 engine का ऑर्डर रिपीट किया जाएगा। और इस समय एचएएल की तरफ से प्लानिंग ये की गई है कि 2035 तक हम अपनी सेनाओं के लिए 200 F414 engine का प्रोडक्शन भारत के अंदर ही कर देंगे। साथ में इस समय ये भी बताया जा रहा है कि आने वाले 40 सालों के अंदर अंदर हमारी वायुसेना को 360 के आसपास F414 engine की जरूरत पड़ेगी। साथ में एक अपडेट भारत और ब्राजील को लेकर भी आया है। आप सभी ये बात जानते हो कि पिछले कुछ सालों से भारत और ब्राजील के डिफेंस रिलेशन लगातार मजबूत होते जा रहे हैं। इस समय देखा जाए तो ब्राजील भारत के आकाश डिफेंस सिस्टम और पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर को खरीदने में अपना इंटरेस्ट दिखा रहा है। कभी भी भारत और ब्राजील के बीच इन दोनों ही हथियार की डील को साइन किया जा सकता है। लेकिन अब बताया यह जा रहा है कि ब्राजील भारत के तेजस फाइटर जेट को खरीदने में भी अपना इंटरेस्ट दिखा रहा है। इस समय ब्राजील का भारत से कहना है कि हम भारत के साथ बड़े-बड़े हथियारों की डील को साइन करना चाहते हैं, लेकिन इन हथियारों को डील साइन करने से पहले हमारी भारत के सामने ये शर्त है कि हम भारत के हथियारों को खरीदेंगे, बदले में भारत को भी हमारे हथियार को खरीदना होगा। यहाँ पर ब्राजील की तरफ से बिल्कुल साफ-साफ संकेत दिया गया है कि ब्राजील इस समय भारत के मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के टेंडर में अपने सी तीन सौ नब्बे एयरक्राफ्ट को भारत को देना चाहता है और भारत से मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की इस डील के बदले में ब्राजील इस समय भारत के तेजस लड़ाकू विमान को लेना चाहता है। अगर भारत और ब्राजील के बीच ये barter deal साइन हो जाती है तो हमको अपने तेजस लड़ाकू विमान को ब्राजील के अंदर बनाना होगा, वहीं पर ब्राजील को अपने सी थ्री नाइन ज़ीरो एयरक्राफ्ट को भारत के अंदर ही बनाना होगा। और इस डील के होने का सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि भारत को भी काफी हद तक एक मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को बनाने का एक्सपीरियंस मिलेगा, वहीं पर ब्राजील को भी फाइटर जेट को बनाने का अनुभव मिलेगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको ब्राजील के साथ इस barter deal को साइन करना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good.